और इसलिए आज उस जगा पे आप है यहाँ G20 से सभी मुखिया यहाँ इकटे हुए थे और आगे की दुनिया कैसे क्रिएट करनी इसकी चर्चा कर रहे थे और आज आप लोग हैं जो भारत का भविश्य कैसे क्रिएट करना उसकी चर्चा करने के लिए आए कुछ लोग मुझे कभी कभी पूछते हैं कि आपकी सभलता का रहस्य क्या है यहाँ मुझे पूछते हैं बहरे को जवाब नहीं देता हूँ कोई रेश्टांट वाला अपना कीचन दिखाता है या इश्वर कुपा हैं मैं समय से पहले समय को भाप सकता हूँ अभी भी कुछ सुनना बागी है क्या अभी कुछ सुनना बागी है कैसे हैं आप सब लोग थोड़ी सी वाइब भी तो चेक हो जाएं इस कारकम में उपस्तित मंत्री परिशत के मेरे साथ ही अजफिने वैश्णव जी जूरी मेंबर्स बाइप्रसुन जोसी जी रुपाली गांगुली जी देश के कौने कौने से हाँ उपस्तित सभी इस आयोजन को देख रहें मेरे सभी वासाथी और सभी अन्य महानुपाव आप सबका स्वागत हैं आप सबका अभिनंदर हैं और आपको लोग हैं जिन्नोंने अपनी जगा बनाई हैं और इसलिए आज उस जगा पे आप है भारत मंडपम और भारत सिंबॉल भी क्रियेटिविटी से जुड़ा हुआ है आते ही और यही जगा है जहाँ जी ट्वेंटी से सभी मुख्या यहां इकटे हुए थे और आगे की दुनिया कैसे क्रियेट करनी इसकी चर्चा कर रहे थे और आज आप लोग हैं जो भारत का भाविश्य कैसे क्रियेट कर रहा उसकी चर्चा करने के लिए आए थे साथ्यों जब समय बदलता है ताइम चेंज होता है जब नए युक की शुरुवात होती है तो उसके साथ कदम से कदम मिलाना यह देश का दाइत्व होता है आज भारत मंडबंबे देश अपने उस दाइत्व को पूरा कर रहा है पहले नेशनल क्रियेटर एवोर्ट्स यह पहला है यह आयोजन नए दोर को समय से पहले पहचान देने का आयोजन है और कुछ लोग मुझे कभी कभी पूछते हैं कि आपकी सफलता का रहस्य क्या है यह था मुझे पूछते हैं मैं हरे को जवाब नहीं देता हूँ कोई रेस्टांट वाला अपना कीचन दिखाता है यह लेकिन आपको मैं बता देता हूँ इश्वर कुपा है मैं समय से पहले समय को भाप सकता हूँ और इसलिए यह पहला ऐसा आवोर्ड है जो शायद आने वाले दिनों में बहुत प्रमुक स्थान लेने वाला है यह इस नए युक को एनरजाईज कर रहे आप सब युवाओं को सम्मान देना क्रियेटिविटी को सम्मान देना और समाज की रोजबरा की जिन्दगी के प्रती जो सम्मेदन सिलता है उसको सम्मान करने का अफसर है बविश में यह अवाओं कंटेंट क्रियेटर्स के लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन बनेगा उनके काम को एक बहुत बड़ी पहचान मिलने वाली है आज जिन्ने नेशनल क्रियेटर्स एवोर्ड मिले है मैं उन विजेताओं को तो बढ़ाई देता ही देता हूँ पर जिन्नों ने इसमें बड़ चड़कर के हिस्सा लिया क्योंकि बहुत कम समय मिला था हूँ हम ज़्यादा इस चीज़ को पॉपलर भी नहीं कर पाए थे और मैं नहीं चाहता था कि मैं इसमें और समय ढवाऊं लेकिन जल्दी जल्दी मैं भी इतने कम समय मैं भी डेड़ पौने दो लाख क्रियेटिव माइंड से इसके साथ जूड जाए ये मेरे देश की भी एक पहचान बना देता है जी और साथियों आज एक और प्रवित्र संग्योग है ये पहला नेशनल केटर से वोड महाशिवरात्री के सुब दिन पर आउजित हो रहा है और मेरे कासी मैं तो शीव जी के बेना कुछ नहीं चलता है महादेव भगवान शीव भाशा कला और क्रियेटिविटी के जनक माने गए है हमारे शीव नटराज है शीव के डमरू से महेश्वर सुत्र प्रकट हुए है शीव का तानव लए और सुरुजन की नीव रखता है इतिहास और इसलिए यहाँ जो क्रियेटिव हैं उनके लिए नए सब्ज़ग मिल जाएंगे महासिवरात्री के दिन यह आयोजन अपने आप में बहुत बड़ा सुखत संयोग है और मैं आपको भी और देश्वासियों को भी महासिवरात्री की बहुत बड़ सुख कामनाई देता हूँ फ्रेंड्स आज इंटरनेशनल मिमेंस डे भी है लेकि मैं देख रहा हूँ पहली बार पूरुष काली बजा रहे हैं वन्ना उनको लगता हमारा तो कोई डे आता नहीं आज जो एवोर्ड मिले हैं उनमें भी बहुत सारी बेटियां मैदान मार गई हैं मैं उनको भी बसाई देता हूँ और और भी मैं देख रहा हूँ creative world में हमारे देश की बेटियां बहुत बड़ी मात्रा वे सबको देख रहा हूं मुझे बहुत गर्व हो रहा है आप लोगों को देख करके मैं देश की सभी महलाओं को बहनों को बेटियों को international women's day की बहुत बढ़ाई देता हूं और आज ही मैं अभी आप तो यहां बैठे हैं मैं गया सिलिंडर के सो रुप्या कम करके आया हूँ साध्यों किसी भी देश की जर्णी में किसी एक पॉलिसी डिसिजन या एक अभ्यान का कैसे मल्टिप्लायर इफेक्ट होता है यह आप सब को देख करके पता चलता है दस साल में हुए डेटा रिवलूशन से लेकर सस्ते मोबाइल फोन्स डिजिलरल अभ्यान इंडिया अभ्यान ने एक प्रकार से कंटेंड क्रियेटर्स की एक नई दुनिया क्रियेट कर दी है और पहली बार ऐसा हुआ होगा जब किसी सेक्टर की वाशक्ति ने सरकार को प्रेडित किया हो सरकार को मजबूर किया हो कि कब तक बैठे रहो गए इसको भी सोचो और इसलिए भी आप बधाई के पात्र हो आज के इस एवर्ड फंक्शन का क्रेडिट अगर किसी को जाता है तो भारत के मेरे युवा मन को हर डिजिटल कंटेंड क्रियेटर को जाता है साथियों भारत का हर कंटेंड क्रियेटर एक और बात को रिप्रेजेंड करता है हमारी वाओं को अगर सही दिशा मिले तो वो क्या कुछ नहीं कर सकते है आपने कंटेंड क्रियेशन का कोई कोर्स नहीं किया है है ही नहीं तो क्या करोगे पढ़ाई के टाइम करियर से लेक करते हुए यह सोचा भी नहीं होगा कि हम content creator जैसा कुछ बनेंगे लेकिन अपने भविश्य को पहचाना future को देखा और ज्यादा तर लोगों ने one man army के तरह काम शुरू कर दिया अब यह सरद्धा को देखिए खुद अपना mobile करके बैठ जाती है कि अपने प्रोजेक्ट में आपी राइटर आपी डाइरेक्टर आपी प्रोडूसर आपी एडिटर यानि आपको ही सब कुछ कर रहा होता है यहनि एक प्रकार से इतनी टालेंट एक सब्सक्राइब जमा हो जाए और फिर जब प्रकट हो तो उसका सामर्थ कितना हो सकता है अंदाज लगा सकते हैं आपने आइडियाद गड़े इनोवेशन किये और उन्हें स्क्रीन पर जीवन्त बढ़ाया आपने दुनिया को नक्टिवल अपनी क्षमता से परिचित करवाया बलकि लोगों को दुनिया भी दिखाई आपने जो हिम्मत दिखाई उसी के कारण आज आप सब यहां पहुंचे हैं और देश बड़ी आँशा के साथ आपको देख रहा है आपका कंटेंट आज पूरे भारत में जवर्दस्ट इंपक्रेट कर रहा है आप एक तरह से इंटरनेट के एंबीपी ठीक है ना थोड़ा दिमाग खपाओ क्रियेटिविटी बताओ अपना जब मैं आपको एंपीपी कहता हूं मतलब मोस्ट वैल्यूवेल परसन बन गए साथियों आप सभी जानते हैं कि जब कंटेंट और टीरिटिविटी आपस में कॉलबरेट करते हैं तो इसे एंगेजमेंट बढ़ती है जब कंटेंट डिजिटल से कॉलेब करता है तो टांस्फोर्मेशन आता है जब कंटेंट परपस से कॉलेब करता है तो इसे इंपेक्ट दिखता है और आज जब आप लोग यहां आए हैं तो मुझे भी बहुत सारे विश्वों पर आप लोगों से कॉलेब रिक्पेस्ट करनी है साथ एक जमाने में हम छोटी से छोटी दुकानों पर लिखा देखते थे यहां बहुत टेस्टी फूड मिलता है ऐसा देखते थे झा कोई भी kommer कोई भी कहिए वहां क्यों ख़ाना तो बहुत टेस्टी फूड है लिकिन हम देखते हैं कि दुकानवाले लिखते हैं कि यहां healthy food मिलता है अब टेस्टी नहीं लिखता है healthy food मिलता है क्यों बडलाव आया तो ये एक बडलाओ समाज में भी आ रहा है इसलिए content ऐसा होना चाहिए जो लोगों में करतग्य भाव जगाए देश के पती आपके जो करतग्य हैं उनके लोगों को प्रेरित करें और आपके content का यही direct message हो यह जरूर नहीं है आप content create करते हुए इसका ध्यान रखेंगे तो indirectly भी उसमें जरूर जलकेगा आपको ध्यान होगा लाल के लिए से मैंने बेटियों के अपमान का विशय उठाया था एक बार मैंने ये भी कहा था कि आप बेटी शाम को घर आती है तो पूछते हैं क्यों देर से आई कहां गई थी क्यों जल्दी घर नहीं आई मैंने लाल के लिए से पूछा था कि मुझे कोई तो माबाब बताओ जो अपने बेटे को पूछते हो कि तुम देर से क्यों आ रहे हो कहां गए थे बेटी को सब पूछते हैं बेटे को कोई नहीं पूछता है मैं कंटेंड क्रियेटर से कहता हूं इस बात को आगे कैसे बढ़ाए एक माहूल कैसे बनाए समान जिम्मेबारी होनी चाहिए बेटी देर से आए तो भूकम्प हो जाए और बेटा देर से आए पेटा खाना तो खाया था न क्यों बई कहने के हमारा बतलब है साथियों कि हमने समाज के साथ जूड़ना है और इस भावना को गर गर पहुँचाने में आप जैसे साथि बहाद बच्छे धंग से जको कर सकते हैं देखिया आज महिला दिवस पर आप इस संकल को फिर दोहरा सकते हैं हमारे देश की नारिश शक्ति का सामर्थ कितना ज्याबा है वो भी आपके कंटेंट का हिस्सा प्रमुक हिस्सा हो सकता है मैं जुरूर दावे से कहता हूँ जी आप में से कोई थोड़ा क्रेटिव मैंड के साथ सुबह से रात तक मा क्या करती है उसी को थोड़ा रेकोर्ड करके उसको एडिर करकर रखे देखने वाले उस परिवार के बच्चे चौंग जाएं कि अच्छा मा इतना काम करती है एक साथ करती है ज्याने आपके पास एक ताकत है आप इसको ऐसे प्रस्तुत कर सकते हैं उसी पकारते जैसे गाउन की जोजिन्गी है अपने देखा हो कि एकनोमिक अक्रिविटी में गाउन की महला है बहुत बड़ी मात्रा में जूड़ी हो थी यह बेस्टन लोगों की जो सोच है न यह भारत में वर्किंग पुमेंन नहीं है अरे भारत में महला है तब ही तो संसार चल पा रहा है गाउन में आप देखेंगे इतनी एकनोमिक अक्टिविटी हमारी मात्रा बहने करती है अगर ट्राइबल बेट में जाएंगे पहड़ों में जाएंगे तो आपको मक्सिमम एकनोमिक अक्टिविटी हमारी मात्रा बहने करती है जी और इसलिए हमारी creativity के द्वारा हम यह जो गलत perception बने है न बड़े आशानी से बदल सकते हैं हकिकतों के आधार पर बदल सकते हैं और मैं मानता हूँ हम इसको करना शही है अगर एक दिन की जीवन की सिरफ cycle को हम दिखाएं तो पता चलेगा कि हमारे हाँ पशू पालग हो किसान महिला हो मजदूरी करने वाले महिला हो कहसे काम करते कितनी महानत करते साथियों स्वच्च भारत के सभलता से आप सभी परिचित है और आपने उसमें सहयोग भी किया है लेकिन यह तो निरंतर चलने वाला जनाद दोलन है कहीं पर भी कोई सभाय की अच्छी चीज आती है अब जैसे मैंने अभी एक रिल देखा कोई टाइगर पानी पीने जा रहा है और उसमें प्लास्टिक के बॉटल देखता है तो टाइगर मुण से प्लास्टिक के बॉटल उठाता है और कहीं पर जगा पर छोड़ने के लिए चला जा रहा है अब उसका मतलब मोदी किस-किस से बात पहुँचाता है समझ गया है ना अब उसके माद्यम से आप भी पहुचा सकते हैं और इसलिए आप इस विशे पर भी लगाता है कुछ दो कुछ जुरूर करते रहिए एक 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 विशे भी मैं आपसे सपर्स करना चाहता है और दोस्तों ये छोटी-छोटी चीजे जो मेरे मन को छुती है मेरे मन करता है कि क्रिएटिव माइन के लोग है तो शायद मैं मन खोल करके बाते भी कर सकता हूं मैं भाशन नहीं कर रहा हूं जैसे mental health ये बहुत ही छुने वाला विशेची है और वैसे तो डिजिल प्लेटफॉर्म पर काफी कंटेंट हसी मजाग से जुड़ा होता है लेकिन कई अन्य गंबीर विशेवी होते हैं मैं देखता हूं mental health को लेकर बहुत बदाई हो आपको बहुत बदाई हो बहुत बदाई हो बहुत बदाई हो मैं नहीं कहना हो नहीं बनाते है मैंने बोला ही नहीं है जी मैं ऐसी गलती नहीं कर सकता हूं मुझे मेरे देश के टैलेंट पर भरोसा है मुझे मेरे देश के लोगों के संबेदन सिलता मुझसे जराबी कम नहीं है लेकिन यह ऐसा है और जो लोग इस प्रकार से सोचते हैं वो ज्यादा creative है ऐसा मैं कह सकता हूं क्योंकि mental health को लेकर काफी creators बहुत अच्छा काम कर भी रहे हैं लेकिन अभी हमें इस पर और ज्यादा काम करने की ज़रूद है और हो सकते तो local language गाओं के अंदर एक परिवार मगर ऐसा बच्चा है उनकी लिए क्या हो सकता है बड़े शेहर में five star दुनिया में तो होगा क्योंकि उनकी जिन्दगी में यह बहुत जरूरी है उसी प्रकार से बहुत बड़ा महत्वपण विशह है बच्चों में stress का हमें पता नहीं होता है पहले तो हमारा joint family होता था और बच्चे कभी दादी समाल लेती थी कभी दादा समाल लेते थे कभी नाना कभी नाना कभी चाचा चाची भावी भाई अब micro family हैं दोनों लोग चले गए हैं आया के पास बढ़ा है पता नहीं उसको stress का क्या स्थिति कुछ पता नहीं है अब जैसे exam का समय होता है स्टूडेंस पर रिजल्ट को लेकर के चिंता महत बढ़ जाती है सांस फून ले लग जाती है रिजल्ट आने वाई फोन पर दोस्तों तो कहरें जैसे रिजल्ट अभी आ गया हो लेकिन दीरे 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 पारागराम हो जाता भाई मैंने कई आण 12-15 साल पहले एक छोटी सी फिल्म देखी थी उस जमाने में तो उतना वीडियो वीडियो को पॉप्लर नहीं था लेकिन मेरी ये रूची है जानना समझना सीखना और उसमें ये बताया गया था कि कुछ भी गलत निड़ने लेने से पहले बहतर जीवन जीना ज्यादा आसान है और कितना जीवन सुन्दर बनता है और उस बच्चे को एक्जाम देनी होती थी उसको लगता है सब मैं नहीं कर पाऊं तो आत्मात्या करने के लिए सोचता है शायद उसके जो क्रिएटर होंग तो उसको मन करता है कि मैं रस्षे से टांग करके जान दे दूँ तो रस्षा खरिजने जाता है तो वो उसे पुछता है कि इतने फीट चाहिए लंबा तो उसे होता है फीट क्या होता है तो जाके पढ़ा ही करता है फीट ऐसे होता है फिर वो कहता है उसको वो हुग यार मरने से जाता तो पढ़ना सरल है बहुत ही अच्छी फिल्म बनाई गे उसने हाडली साथ आग मिने की होगी लेकिन जब मैंने उसको देखा और वो यह जो आत्वात्ता करने का मूड बन जाता है बच्छों छोटी सी चीज है लेकिन उसके जिन्दगी को एक पढ़ती है अब आप भी जानते हैं मैं परिक्षा पर चरुचा का कारिकम करता हूँ को लगते हैं । कई लोगों मजा कूड़ कर गया यार के प्रामिस्ट रहे कि बच्छों के साथ परिक्षा पर चर्चा करता है फॉल्टू समय क्याना मैं जानता हूँ दोस्तों कि मैं कोई सरकारी सरकुलर निचे के निकाल करके बच्चों की जीनगी नहीं बना सकता मुझे उनके साथ जूड़ना पड़ेगा उनको जानना पड़ेगा जी जान से जुटना पड़ेगा और उस समय यानि बारिष के बाद अगर मैं खेत में काम करूँ तो काम का है परिशा के दिनों में उसकी बड़ी ताकत होती है और इसे मैं हर सावल रेगुलर ये कारकम करता हूँ क्योंकि मेरे मन में ही होता है कि इन बच्चों के साथ मैं कुछ बाते करूँ खुल कर के बाते करूँ हो सकता है कि इस वे का चीज काम आ जाए उनके मन को छू जाए उनका हाथ पकड़े उनकी हैंड होल्डिंग करे उनके माबाब को लगे टीचर को लगे साथ हुए ये सार और ज्यादा बना सकते हैं, जो यूथ में हैं, ड्रॉग्स के नेगेटिव इफेक्स को लेकर एविदेश लाए हैं। हम बर्कुल दावे से क्रीटिव भी में समझा सकते हैं, कि ड्रॉग्स इस नॉट पर यूथ। मनना क्या है, हैर कुल, हॉस्टेल में बैटे हैं, है कुल, साथियों इसमें बहुत बड़ा, और आप लोग हैं, बड़े, क्योंकि आप उनके साथ जूड सकते हैं, उनकी भाषा में बात कर सकते हैं। साथियों, अगरे कुछ दिनों में लोगसभा के चुना होने जा रहे हैं, आप ये मत सोचिए, कहांच का ये इवेंट इसके लिए है। और मैं आपको गारंटी देता हूँ, कि हो सका तो नेक्स सिवरात्री पर भी, या तो डेट कोई और हो सकती है, या ऐसा कारकर मैं ही करूंगा। लेकिन मैं मैं लोगसभा चुनाव का बिशे उस अर्थ में नहीं लाया हूँ, क्योंकि मुझे भरोसा है, मुझसे जदा मेरे लिए आप मरते हैं, और आप मेरे लिए इसलिए मरते हैं काईकि मैं आपके लिए जीता हूँ, और जो अपने लिए नहीं जीता है उसके लिए मरने वाले बहुत होते है वो मोदी की गारंटी नहीं है 140 करों देशवाजियों की गारंटी है यह बात सही है यह मेरा परिवार है साथयों मैं जो लोगसभाद चुनाव की बात कर रहा था और एक क्रियेटिव वोल्ड के लोग बहुत बड़ा काम कर सकते हैं क्या हम ऐसा कुछ कर सकते हैं कि हमारे यूथ और खास करके हमारे फॉर्स्ट टाइम वोटर उनको हम जांगुरूत करने के लिए क्या कर सकते हैं और उसको पता हो कि बोड देना यहने किसी को जिताना हराने का काम नहीं है बोड देने का मतलब है तुम इतने बड़े देश की मिलने प्रक्रिया के हिस्सेधार बने हो तुम देश का भविश्य बनाने वाले एक महत्वपूर पार्टनर हो यह उस तक पहुचना जरूरी है जी उसको कभी यह मत कहिए किसको बोड दो लेकिन आप उसमतों जरूर कहिए कि बोड तो देना ही चाहिए वो तैय करेगा किसको देना किसको नई देना वो तैय करेगा लेकिन वोट देना चाहिए ये उसको जुरूर कहना चाहिए और मैं मानता हूं हमारे देश में दुनिया के देश जहां जैसे जैसे समरुदी बढ़ती गई वोटिंग पैटरन घड़ती गई दुनिया में देश समरूद हुए लेकिन अगल अग वेवस्ताउ mean समरूदी तक ले गए और बाद में लोकतंतर के दिसा में कहे भारत, शत प्रतीशत लोकतंतर के ही अदिस्धान को ले करके समरूद राष्ट बनने के सप्ने को ले करके चला है और दुनिया के लिए मॉडल बनने वाला है ये दुनिया के लिए बहुत बड़ा मॉडल बनने वाला है लेकिन उसमें मुझे मेरे देश के नौ जवानों की भागीदारी चाहिए 18, 19, 20, 21 साल के देश साथियों हम अपने आस्पात देखते हैं कि जो दिव्यांग जन होते हैं specially able होते हैं उसमें बहुत प्रतिवा होती है टालेंट होता है आप उनके लिए भी एक बड़ा माध्यम बन सकते हैं उन्हें सपोर्ट कर सकते हैं हमारे दिव्यांग जनों में जो इन्हेरंट ताकत होती है उसे बहार लाने की आवशकता है उसे भी सोशल मेडिया की शक्ति से जोडने की जरुद्वत है साथियों एक और विशह है भारत का इंफ्रियंस भारत के बहार और ज्यादा बढ़ाने का है आज दुनिया में आप में से जो भी परिचित होंगे विश्व किताथ आज भारत का तिरंगे का बहुत आंबान शान है भारत के पासपोर्ट के आंबान शान है है कि नहीं है है ना आपने देखा होगा यूक्रेन से बच्चे जब निकल रहे थे तिरंगे जंड़ा दिखा दिया काम चल जाता सजी यह सामर्द ऐसे ही नहीं आया है इसके पीशे एक मिशन बोर्ड में तपस्या की गई है दुनिया में आज बाताओं बड़ला है लेकिन उसको और अधीक आज भी दुनिया में कुछ परसेप्शन ऐसे ही है हमारे लिए हम उसको बदल सकते हैं कि हम और मैं मानता हूँ मुझे आद है मैं एक बार किसी एक देश में गया था तो एक इंटर्प्रटर मेरे साथ था तो परिचे वो और वो कंपुटर एंजिनियर साथ उस स्वरकार में काम करता था तो मेरी मदद कि उसने तीन चार दिन मेरे साथ था वो तो परिचे हो गया तो आखिर में उसना निए ह囉 आपको बुरा न लगे, सवाल पूछा चाहता हो मैंने कब क्या नि ऽो आपको बुरा नहीं लगेगा मैंने का ने ने दोस्त तीन चार दिन से आप देख रहे हो, बुरा लगने का, सवाल नहीं, आप जरूर पूचिये, नहीं नहीं, नहीं देर्णे नहीं पूछता हूं, नहीं मैंने का, पूछो यार। उसने का साफ क्या अभी भी आपके देश में साफ, सपेरे, चादू, टोना यही होता है क्या। यह मुझे पूछा गया सवाल था जी। मैंने का देख दोस्त, हमारे लोग तो उस जमाने में तो बड़े ताकत बड़ते हैं। तो साफ, पापून के लिए बड़ा बायाथ का खेल था। अब मैंने का हमारे ताकत बहुत कम हो गई है। और धीरे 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 करके मैंने का वो माउस पे आ गए है। लेकिन मैंने का वो माउस से पुरी दुनिया को हिलाते है। कि साथियों मेरे देश का ही जो सामर्थ है ना इस सामर्थ को हम कि आज अगर विदेश में बैटे किसी सक्ष को कि मैं समयता हूं हमारे सामर्थ से आकर्षित करें कि उनको लाने की बिशाम अभारा काम हो हम अपने कंटेन को ऐसा क्रिएट कर सकते हैं आप पुरी दुनिया में भारत के डिजिटल एंबेसेडर्स हैं दोस्तों और मैं मानता हूं यह बहुत बड़ी ताकत है आप फिक्शन आप सेकेंड दुनिया में पहुंच सकते हैं आप फर लोकल के ब्रांड अबेसेडर्स हैं मैं कल सीने कर में गया था तो एक नवजवान से मेरी बातचीत हुई रही थी मैं हरान हूं जो वो सिरफ शहयत का काम करता है मदुमक्की पालान का काम करता है और आज ग्लोबली उसे अपने एक ब्रांड पहुंचा दी है जिस्ट ड ओन इंडिया मुमेंट मैं बहुत जिम्मेवरी के साथ आप लोगों से अपरिक्षा कर रहा हूं क्रिएट ओन इंडिया मुमेंट की शुरुआत करें है हम भारत से जुड़ी स्टोरीज को भारत के संस्कृति को भारत के हरिटेज और ट्रेडिशन को पूरी दुरियां से श को न आए है लेट उस क्रेट ऑन इंडिया क्रिएट फर दे वर्ल आप ऐसा कंटेंट क्रिएट करिए जो आपके साथ ही आपके देश हम सब का देश भारत को भी जादा से जादा लाइक्स दे अब इसके लिए हमें ग्लोबल ऑडियंस को भी एंगेज करना होगा दुनिया की उनिवर्सिटिज के साथ दुनिया के नवजवानों के साथ जोड़ना होगा आज पूरी दुनिया में लोग भारत के बारे में जानना चाहते हैं आप इसे कई लोग विज़ेशी भासा को जानते हैं नहीं जानते हों के तो आपके AI के मदद से काम हो सकता है कुछ लोग सिख भी सकते हैं आप ज्यादा से ज्यादा UN लेंग्विजी में जर्मन फ्रेंस परिज जिसे लेंग्विजी में कंटेंड बनाएंगे तो आपकी और भारत की भी रीच बढ़ेगी हमारे अरोस पर उसके देश हैं उनकी भासाओं में हम कुछ करें हमारी ये गलग पहचान बढ़ेगी और आपने देखा होगा पिछले दिनों पड़ा महत्व अभी कुछ दिन पहले बिल गेट्स के साथ गप्पे मार रहा था तो ऐसे ही AI वगेरे सारे विश्व पर बहुत चलता निकिए कभी उसके विश्व में जुरूर आपको पता चलेगा लेकिन हमने अभी कली एक डिसिजन लिया है हम AI मिशन को और मैं मानता हूँ दुनिया द क्योंकि भारत लिड करेगा मान के चलिए दो तो क्योंकि मैं आपके बरो से बोल रहा हूं अगा उसी प्रकार दे आपने देखा होगा सेमिकंडक्टर जिस प्रकार दे भारत सेमिकंडक्टर के दुनिया में आगे बढ़ रहा है और मैं बताता हूँ कि हम 2G, 4G बगरे में बहुत पीशे रह गए 5G में हमने लीड कर लिया वैसा ही हम बहुत तेजी से सेमिकंडक्टर के दुनिया में हम दुनिया में अपनी जगा बना लेंगे दोस्तों और देखते ही देखते हम छा जाएंगे और ये मोदी के कारण नहीं मेरे देश के नवजवाँ के कारण मेरे देश के टैलेंट के कारण इतना सामर्त है मोदी तो सिरफ अवसर देता है रास्ते से कांटे हटा देता है ताकि मेरा देश का नवजवान तेज गति से आगे बढ़ चले पर इसलिए मैं चाहता हूँ ज के साथ उसके उनकी सोच समझ के अनुकूल हम जितनी चीजे पहुंचाएंगे मैं समझता हुमारा नाता और जुड़ेगा हमें अपना विस्तार करना है अपना प्रफाव पैदा करना है दोस्तों और एक क्रिटी वर्ल बहुत अच्छी तरह कर सटते हैं और यह की ताकत आप जानते हैं आजकल देखा होगा मैं अभी जो आपसे बात कर रहा हूँ कुछी समय में वो आपको हिंदुस्तान के आठ दस लेंग्विजिज में यह मेरी सारी बाते आपको मिल जाएगे क्यों मैं यह का उप्योग करता हूँ आपके साथ अगर आते ही जाते मेरा फोटो नि आपके एक आठ फोटो में आई ही है तो भी आपको खीच करके ले आएगा वहाँ यह के ताकत है हमारे देश के नौजमानों की ताकत है और इसलिए मैं कहता हूँ कि भारत के पास यह सामर्थ है हमें सामर्थ को लेकर आगे जाना चाहता है और नेशनल इंटरनेशनल लेव पर भारत की एक छबी नई उचाही पर ले जाने का काम हम अपनी इस क्रेटिविटी से कर सकते हैं एक फूड क्रिएटर किसी को मुंबई के बड़ा पाउं कि मशूर दुकान तक पहुंचा सकता है एक फैशन डिजायर दुनिया भर को यह बता सकता है कि भारत के कलाखरों क की खुबी क्या होती है एक टैग क्रिएटर पूरी दुनिया को बता सकता है कि मेकेन इंडिया से हम क्या बना रहे हैं और भारत में इनोविशन कैसे बढ़ रहा है एक गाउं में बैठा ट्रेवल ब्लॉगर भी विदेश में बैठे किसी इव्यक्तिक को अपने वीडियो से हिंदुस्तान की आतरा के लिए मोटिवेट कर सकता है हमारे भारत में इतने अलग अलग तरह के मेले होते हैं हर एक परवा में अपने एक स्टोरी होती है और दुनिया उसे जानना चाहती है जो लोग भारत को जानना चाहते है भारत के कौने को जानना चाहते है उनकी भी आ प्रशे में कॉंप्रमेंट कभी मत किजिए आप देखिए एक उनिक अंदाज में आप जाएंगे अब देखिए आटिफेक्स तो बहुत होते हैं अर्केवलोजी वाले बहुत चीज़ें निकाली होती है लेकिन जो मीजियोलोजी जानता है न वो जब उसको बनाता है रखता ह तो हम उसी यूग में पहुँच जाते हैं तिन सो साल पुरानी चीच देखते हैं तो लगता है कि मैं उस समय जी रहा हूँ creativity की यह ताकत होती है दोस्तों और मैं चाहता हूँ कि मेरे देश के भीतर वो creativity है जो मेरे देश का फाग्य बदलने के लिए एक बहुत बड़ा catalog agent बन सकता है और इसी भावना से मैं आज आप सब को मिला आप सब को बुलाया आप बहुत ही कम नूटिस से आए आपने कुछ करके दिखाया है जूरी को भी मैं बदाई देता हूँ क्योंकि डेड़ पोने दालाख लोगों के एक एक बारी की को पहुंचाना बड़ा कठीन का काम है लेकिन आने वाले दिनों में यह काम और अधिक अच्छे ढंग से अधिक साइंटिफिक ढंग से हम कर पाएंगे मैं फिर एक बार आप सब को बहुत-बहुत सुब कामराई देता हूँ बहुत-बहुत धन्यवाद